ऊंचे बड़े पेड़ पर बैठा हुआ कालू कौवा नारियल पानी पी रहा था कि वहां एक भूला हुआ बादल आ जाता है।
कौवे, मैं रास्ता भूल कर यहाँ आ गया। मैं बहुत प्यासा हूँ। अगर मुझे कुछ पीने को ना मिला तो मैं मर जाऊंगा। बादल बादल, यहाँ से नदी तो बहुत दूर है। हाँ, मेरे पास ये नारियल पानी है। तुम अगर ये नारियल पानी पीकर सागर तक जा सकते हो तो ये नारियल पानी पी लो।
बादल कौवे की बात सुनकर खुश हो जाता है और कौवे से नारियल पानी लेकर पी लेता है।
कौवे, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। मैं सागर पर रहता हूँ। अगर मेरी कभी ज़रूरत पड़े तो मुझे ज़रूर बताना, मुझे बहुत खुशी होगी।
बादल वहां से चला जाता है और कालू कौवा अपने घर आ जाता है। कालू, मेरा भोजन कहाँ है?
गोरी, मेरे पंख में दर्द था, इसलिए आज मैं दूसरे जंगल नहीं जा सका। तुम्हें तो पता है, इस जंगल में अब दाना बहुत मुश्किल से मिलता है।
मुझे भूख लगी है, जाओ कहीं से भी मेरे लिए दाना लाओ, वरना वरना मैं तुझे ही खा जाऊंगी। कालू कौवा अपनी पत्नी से डरता हुआ फिर से घर से निकल जाता है। कालू जानता था कि उसे चिड़िया के घर से दाना मिल ही जाएगा, इसलिए कालू कौवा चिड़िया के पास जाता है।
चिड़िया चिड़िया, मेरी पत्नी बहुत भूखी है, मुझे थोड़ा सा दाना दे दो।
मैं दूसरे जंगल से दाना लेकर आई हूँ अपनी बेटी के लिए, मेरे पास ज़्यादा दाना नहीं है।
चिड़िया, मुझे कालू कहते हैं, सीधे से दाना दे दो वरना मैं छीन लूंगा।
कालू कौवा चिड़िया को डराने लगता है, मगर अब चिड़िया भी कौवे को अच्छे से जान चुकी थी। वो कौवे से डरने की बजाय शोर मचाने लगती है। कोई है, कोई है, कोई मेरी मदद करे।
मैं मैं देख लूंगा, तुझे मैं देख लूंगा।
कालू कौवा वहां से भाग जाता है। कबूतर नदी पर बैठा हुआ था, जिसे कौवा देखकर सोचता है।
कबूतर नदी पर बैठा हुआ है, मैं अभी जाकर कबूतर का दाना चुरा लेता हूँ और अपनी पत्नी के लिए ले जाता हूँ।
कौवा कबूतर के घर दाना चुराने चला जाता है। इधर उधर देखकर कालू कौवा कबूतर के घर में घुस जाता है और कबूतर का दाना चुरा कर निकल जाता है।
ये दाना तो कालू जी मुझे चोरी का लगता है।
तुम आम खाओ आम, गुठलियों से तुझे क्या लेना देना।
कालू, सच में चोरी का दाना खाने का तो स्वाद ही अलग है।
वो चिड़िया की बच्ची बहुत चूं चूं करने लगी है। कल मैं उसे मजा चखाऊंगा कि कालू कौवे से कैसे ऊंची आवाज में बात करते हैं।
दूसरे दिन कालू कौवा सागर की तरफ उड़ता है और कालू कौवा गरजू बादल के पास जाता है।
दोस्त, क्या आपने मुझे पहचान लिया है? हाँ, तुम वही कौवे हो जिसने मुझे नारियल पानी दिया था। मैं एक काम से आया हूँ आपके पास। बताओ बताओ कौवे, क्या काम है? हमारे जंगल में एक चिड़िया रहती है, वो बहुत बुरी और गंदी है। वो सबको तंग करती है। वो सब पक्षियों का भोजन चुरा कर खा जाती है। बादल बादल, तुम जाकर चिड़िया का घर तोड़ दो। ऐसे बुरे पक्षियों को सजा मिलनी ही चाहिए। तुम चिंता ना करो कौवे, मैं अभी जाता हूँ और चिड़िया का घर तोड़ देता हूँ।
फिर वो बादल जंगल की तरफ जाता है और चिड़िया के घर के ऊपर जाकर ऐसी जोर की बरसात करता है कि थोड़ी ही देर बाद चिड़िया का घर टूटकर नीचे गिर जाता है। चिड़िया बेचारी देखती ही रह जाती है और बादल बरसात करने के बाद वहां से चला जाता है। मैंने मैंने उस काले बादल का क्या बिगाड़ा था? सारा जंगल छोड़कर मेरे ही घर पर बरसात की और मेरा घर तोड़ दिया। मम्मा, आप परेशान ना हो, हम नया घर बना लेंगे। कौवा चिड़िया का घर तड़वा कर बहुत खुश था। वो खुशी खुशी अपनी पत्नी गोरी को बताता है।
तोड़ दिया तोड़ दिया, मेरे दोस्त बादल ने चिड़िया का घर पूरी तरह तोड़ दिया।
<laughs> कालू कालू, फिर तो वो छोटी चिड़िया बहुत रो रही होगी।
मेरा घर, मेरा घर टूट गया। हाँ, हाँ, हाँ। ऐसे ऐसे रो रही थी चिड़िया।
फिर कुछ दिन बाद कालू कौवा तोते के घोंसले से भोजन चोरी कर रहा था कि वहां तोता आ जाता है।
चोर चोर कहीं का, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं।
तोता तो डंडा उठा लेता है। कालू आगे आगे और तोता पीछे पीछे। भाग भाग कर कालू थक जाता है और आखिर तोता कालू कौवे को पकड़ ही लेता है और कालू कौवे की खूब पिटाई करता है।
बताओ बताओ, फिर चुराओगे मेरे घोंसले से भोजन? माँ कसम, छोड़ दो, मैं फिर कभी तुम्हारे घोंसले को हाथ भी नहीं लगाऊँगा।
पक्षी कौवे को पिटता हुआ देखकर बहुत खुश हो रहे थे। कालू बेहाल होकर घर जाता है। कालू पति जी, किसी से पिट कर आए हो क्या?
हाँ गोरी, उस मोटी चोंच वाले हरे मिट्ठू तोते ने मुझे बहुत मारा है, डंडे से मारा है मुझे उस मिट्ठू तोते ने।
कालू जाओ, जल्दी जाओ और अपने दोस्त गरजू बादल से कहो कि आकर तोड़ दे उस मोटी चोंच वाले का घोंसला।
मैं अभी जाता हूँ और मजा चखाता हूँ तोते को।
कौवा भागता है और जल्दी जल्दी से अपने दोस्त बादल के पास जाता है।
बादल बादल, चिड़िया को तो मजा चखा दिया, मगर चिड़िया का एक साथी और भी है, तोता। वो तोता राह जाते हुए पक्षियों को डंडे से मारता है। देखो देखो, मुझे भी मारा है उस तोते के बच्चे ने। तुम चलो मेरे साथ, मैं अभी जाकर देखता हूँ उस हरे तोते को।
बादल जाता है और जाकर तोते के घोंसले पर इतनी तेज बरसात शुरू करता है कि थोड़ी ही देर में तोते का घोंसला टूट जाता है। बादल चला जाता है और तोता बैठकर रोने लग जाता है। फिर दूसरे दिन तोता रोता हुआ चिड़िया के पास जाता है।
पहले बादल चाचा ने तुम्हारा घर तोड़ा और अब मेरा। हमें बादल को सब बताना होगा, हमें बताना होगा कि दुष्ट कौवा कैसे हमें तंग करता है।
हाँ तोते भैया, बादल चाचा को ज़रूर गलतफहमी हुई होगी, हम अभी जाते हैं। फिर चिड़िया और तोता सागर पर बादल के पास जाते हैं और उसे सारी बात बताते हैं। और जब हम उसे चोरी करते पकड़ लेते हैं तो वो आपके पास आकर हमारी शिकायत करता है।
वो बहुत बुरा कौवा है, विश्वास नहीं तो आप खुद जाकर देख लें। अगर ऐसा है तो मैं सच्चाई जान कर रहूंगा।
फिर वो बादल जंगल की तरफ जाता है और छुपकर देखने लगता है। थोड़ी देर बाद कौवा आता है और बुलबुल के घोंसले से उसका अंडा फोड़कर पीने लगता है।
ये कौवा तो सच में बहुत खराब है।
जालिम, जालिम कौवे, तुमने ये क्या किया? तुमने मेरा अंडा ही पी लिया।
मुझे भूख लगी थी और याद रखना, अगर मुझसे पंगा लिया तो तोते और चिड़िया की तरह तुम्हारा घोंसला भी टूटेगा।
पीछे से बादल बोलता है,
अब घर इन पक्षियों का नहीं बल्कि दुष्ट कौवे का टूटेगा।
फिर वो बादल गुस्से में आ जाता है और कौवे के घर पर जोरों की बरसात करता है और कौवे का घर टूट जाता है।
फिर बादल चिड़िया और तोते को बादलों के बने हुए नरम नरम घर देता है और वहाँ से चला जाता है। चिड़िया, उसकी बेटी और तोता अपने नए बादलों के घरों में बहुत खुश थे और कौवे अपने किए पर पछता रहे थे और रो रहे थे। गर्मी के मौसम में ठंडी नदी के पास गोरी कौवी बैठी पका हुआ मीठा आम खा रही थी। थोड़ी दूर बैठी चिड़िया गोरी को आम खाता हुआ देख रही थी। चिड़िया चिड़िया, यहाँ आओ, मेरे पास आओ। चिड़िया गोरी कौवी के पास आ जाती है। क्या तुमने कभी आम खाया है? हाँ गोरी बहन, पिछली बार के मौसम में मैंने एक आम खाया था। लो लो, थोड़ा सा आम तुम भी खा लो। चिड़िया जैसे ही आम लेने के लिए अपना पंख बढ़ाती है तो गोरी कौवी आम अपने मुंह में डाल लेती है। हम्म, उल्लू बनाया बड़ा मजा आया, उल्लू बनाया बड़ा मजा आया। <laughs> मीठा था, मीठा था ये आम, मजा आ गया। तुम बहुत बुरी हो, तुम गंदी कौवी हो, तुम दूसरों का जी ललचाती हो, मैं नहीं बात करूंगी तुमसे। चिड़िया वहां से चली जाती है।
गोरी, तुम हर रोज किसान के खेत से फल चोरी करने जाती हो। जिस दिन पकड़ी गई तो बहुत मार पड़ेगी तुझे।
कालू जी, तुम तो कमा कर लाते नहीं हो, अब क्या मैं भूख से मर जाऊं? चोरी करूंगी तो पेट भरूंगी।
इंसान बहुत जालिम होता है।
<laughs> गौरी भी बहुत जालिम है, मैं ऐसे चोरी करती हूँ कि कभी पकड़ी नहीं जाऊंगी। दूसरे दिन गोरी कौवी फिर से किसान के खेत में जाती है। वो थोड़ी दूर एक पेड़ के पीछे छुपकर बैठ जाती है। किसान अपने खेत में काम कर रहा था। दोपहर को जब किसान थोड़ा आराम करने के लिए पेड़ की ठंडी छांव में लेटता है तो गोरी कौवी तुरंत वहां से उड़ती है और सीधी किसान के तरबूज के खेत में चली जाती है। गोरी कौवी एक बड़े तरबूज के पीछे छुपकर जी भर के तरबूज खाती है और एक टुकड़ा तरबूज का लेकर वहां से भाग जाती है। वो कल वाली ठंडी नदी पर जाकर बैठ जाती है। हम्म, कबूतर और तोते, सुनो सुनो, मेरी बात सुनो। गोरी कौवी जाते हुए कबूतर और तोते को बुला लेती है। ये तरबूज बहुत ठंडा ठंडा और मीठा है, इसका स्वाद बहुत अलग है। गौरी, लाओ थोड़ा सा मुझे भी दो। ना ना, मैं तो अपने कबूतर भैया को दूंगी।
मेरी गोरी बहन कितनी अच्छी है, मेरा बहुत ख्याल रखती है। दो दो, थोड़ा तरबूज मुझे दे दो।
अपना मुंह खोलो।
आ।
मगर गोरी कौवी तरबूज अपने मुंह में डाल लेती है। कबूतर शर्मिंदा हो जाता है।
लो खा लो गोरी का तरबूज, मैं तो चला।
तोता वहां से चला जाता है।
तुमने मेरे दोस्त के सामने मेरी बेइज्जती की है, तुम हमेशा दूसरों का मजाक उड़ाती हो।
कबूतर भैया, क्या करूं, मुझे ऐसा करने में बहुत मजा आता है। <laughs> गुस्से में कबूतर भी वहां से चला जाता है। हर रोज की तरह आज जब गोरी कौवी किसान के तरबूज चुराने लगती है तो किसान वहां आ जाता है। गोरी को समझ नहीं आती कि वो कहाँ छुपे। वो अंदर से आधे खाए हुए तरबूज के अंदर छुप जाती है।
कौन सा तरबूज तोड़ूं जो मेरी पत्नी को पसंद आए? हाँ, ये ये वाला तोड़ता हूँ।
जिस तरबूज के अंदर गोरी कौवी छुपी हुई थी, किसान वही तरबूज तोड़कर टोकरी में रख लेता है। ये किसान मुझे कहाँ लेकर जा रहा है? फंस गई हूँ मैं, अब इस तरबूज से बाहर कैसे निकलूंगी? जब शाम तक गोरी कौवी घर लौट कर नहीं आती तो उसका पति कालू कौवा परेशान हो जाता है।
ये गोरी कहाँ चली गई है? अभी तक लौट कर नहीं आई, कहीं पकड़ी ही ना गई हो।
कालू कौवा परेशान होकर तोते के पास जाता है।
यार तोते, मेरी गोरी पत्नी सुबह से घर नहीं आई, कहीं देखा है तूने उसे? मैं उससे बात नहीं करता, वो हर रोज तरह तरह के फल चुरा कर खाती है और मेरा जी ललचाती है।
फिर कालू कौवा कबूतर के पास जाता है।
यार कबूतर, मेरी गोरी पत्नी नहीं मिल रही, उसे ढूंढने में मेरी मदद करो। मैं तो चाहता हूँ वो कहीं खो ही जाए, वो हर रोज मेरा जी ललचाती है। वो बहुत बुरी है, वो गंदी कौवी है।
गोरी से सब तंग थे, इसलिए कोई भी कालू कौवे के साथ गोरी की खोज में नहीं जाता। कौवे भैया, मैंने सुबह देखा था गोरी कौवी किसान के खेत की तरफ जा रही थी।
चिड़िया, मेरे साथ चलो, हम गोरी को किसान के खेत में देख कर आते हैं।
फिर चिड़िया मान जाती है और कालू कौवे के साथ गोरी को देखने जाती है। गोरी तो आज बुरी तरह फंस चुकी थी। किसान ने वो तरबूज लाकर टोकरी में रख दिया था।
पत्नी जी, तरबूज लो और काट कर खा लो।
चाकू कहाँ रखा था आपने? गोरी भी तरबूज के अंदर ये सब सुन रही थी। मर गई, आज तो मैं दरमियान से कट जाऊंगी, ऊपर वाले मेरी मदद करना। किसान की पत्नी चाकू चलाती है, तरबूज कटता है और गोरी कौवी अंदर से निकलकर फुट से उड़ जाती है। गोरी तो उड़ जाती है, मगर गोरी कौवी की पूंछ कट जाती है। कौवी कौवी, पति जी, तरबूज में कौवी कहाँ से आई?
शायद ये वही कौवी है जो हर रोज मेरे तरबूज चुरा कर खाती है। अच्छी सजा मिली है आज उसे, पूंछ कट गई उस कौवी की।
गोरी कौवी तो पीछे देखती और भागती, पीछे देखती और भागती। वो भागते भागते सीधी जाकर कालू कौवे से टकरा जाती है। गोरी, तुम कहाँ थी? हम दोपहर से तुम्हें ढूंढ रहे थे। चिड़िया चिड़िया, कालू कालू पति जी, मेरी पूंछ मेरी पूंछ। फिर कौवे और चिड़िया का ध्यान गोरी की पूंछ पर जाता है और चिड़िया हंसने लग जाती है। <laughs> गोरी गोरी कहाँ है? कहाँ है तेरी पूंछ? चिड़िया, मेरी पूंछ किसान की पत्नी के पास है। प्लीज़ मुझे मेरी पूंछ वापस ला दो।
चिड़िया, अब तुम ही कुछ कर सकती हो। वो किसान और उसकी पत्नी हम कौवों को तो देखते ही बंदूक निकाल लेते हैं।
प्लीज़ मेरी चिड़िया बहन, मुझे मेरी पूंछ ला दो। ठीक है, मैं जाती हूँ। फिर चिड़िया किसान की पत्नी के पास जाती है। माँ जी, ये पूंछ आप मुझे दे दे।
चिड़िया, ये उस दुष्ट कौवे की पूंछ है जो हर रोज हमारे खेत से तरबूज चुराती है।
मैं वादा करती हूँ, वो फिर कभी आपके खेत में नहीं आएगी। बस ये पूंछ मुझे दे दो, वो पूंछ के बिना बहुत बुरी लग रही है। ऐसे चिड़िया गोरी कौवी की पूंछ किसान की पत्नी से ले जाती है और गोरी कौवी को दे देती है। कालू कौवा गोरी की पूंछ फिर से लगा देता है।
गोरी, अब दोबारा अगर किसान के खेत में गई तो जान से जाओगी।
कालू जी, अब तो मैं भूल कर भी किसान के खेत में नहीं जाऊंगी। ऐसे गोरी कौवी को सबक मिलता है।